नमस्कार दोस्तों, देखिए पिछले वीडियो में हम लोगों ने वाटरशेड वाला पार्ट वन था पिछला वीडियो, आज जहां से ख़त्म किया था मैं वहीं से हम लोग स्टार्ट करेंगे। तीन योजनाओं को मिलाकर, एक तो मरुभूमि विकास योजना वाला जो एक पार्ट था वो, एक बंजर भूमि विकास अभिकरण, और ऐसा तीन योजना जो था मैं कल बताया था, तो वो तीनों योजनाओं को मिलाकर एक अप्रैल 2008 से कौन सी योजना चालू की गई थी? एकीकृत वाटरशेड प्रबंधन कार्यक्रम, इंटीग्रेटेड वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम चालू किया गया था। यहाँ तक हम लोग कल पढ़े थे। तो वही आई ये जो I W M P है, एकीकृत वाटरशेड प्रबंधन कार्यक्रम, उसको हम लोग आज की वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे। इसमें क्या होता है, इसके कितने स्तर होते हैं, कितने चरण होते हैं, और जो कौन-कौन सी समितियां होती, कार्य कार्यान्वयन एजेंसियां कौन सी होती है, वो वाला पार्ट हम लोग आज कवर करेंगे। आज का वीडियो आप लोग का जितना भी वीडियो आया है उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो से कम से कम आपका पाँच क्वेश्चन बनेगा। मतलब पिछले जो वीडियो, पिछले जो पेपर हैं एडीओ के, उसमें पाँच क्वेश्चन आया है, लगभग चार से पाँच क्वेश्चन आपका आज के वीडियो से बनने वाला है। ठीक है, तो आज के वीडियो को आप लोग को अच्छे से देखना है, अच्छे से नोट करना है। मैं यहाँ पर बोर्ड पे चीज़ें डिटेल में नहीं लिखता हूँ, आपको पता है आपको, लेकिन कॉपी में अपने नोट्स में अच्छे से ऐड करते हुए चलना है, डिटेल में लिखते हुए चलना है उसको। अगर कोई दिक्कत होगा तो पॉज करना है और पॉज करने के बाद उसको लिखना है और उसके चलते हुए, या फिर आप एक बार पूरा वीडियो देख लिया कीजिए, आप लाइव अगर देख रहे हैं वीडियो पूरा देख लिया कीजिए और कोशिश किया करिए कीजिए कि जो सवा पाँच बजे, पाँच से सवा पाँच, किसी दिन पाँच बजे या किसी दिन सवा पाँच बजे क्लास आता है, तो वहाँ पर आप लोग डायरेक्ट देखें वो टाइम पे आके, तो आप लोग डायरेक्ट मुझसे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, जिससे आप लोग को तुरंत मैं आपको क्वेश्चन का आंसर भी दे, दे दूंगा। ठीक है, तो जैसे कि अभी आप मेरे से क्वेश्चन पूछेंगे तो उस चीज़ उसको थोड़ा सा मेंटेन करते हुए चलिए, आप लोग को बेनिफिट मिलेगा उससे। जिस दिन मैं अवेलेबल हूँ उस दिन मैं आंसर आप लोग को दूंगा जितना दे पाऊँगा, लेकिन क्वेश्चन जो है वो वीडियो से रिलेटेड ही होना चाहिए। ठीक है, ये चीज़ को ध्यान में रखना। और दूसरी चीज़, जो भी लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, ठीक है, बहुत से लोग वीडियो देख रहे हैं, आप खुद देखिए एक एक दिन में एक एक हज़ार व्यू आ रहे हैं, लेकिन वो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। तो ऐसा करने से बहुत से लोग ऐसा समझ चुके हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करने, शेयर करने और लाइक करने से उनका ही बेनिफिट है। जो लोग नहीं समझिए हैं, समझे हैं, वो लोग उस चीज़ को समझिए कि जो चीज़ें आप करेंगे उससे मुझे जो मोटिवेशन मिलेगा वो वापस दुगनी एनर्जी के साथ आपको ही मिलने वाला है। ठीक है, तो जो लोग नहीं इस चीज़ को समझे हैं वो समझिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, अपने फ्रेंड्स तक पहुंचाइए ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक ये चीज़ें पहुंच सकें। ठीक है, आज की वीडियो हम लोग स्टार्ट करें। अगर कोई दिक्कत होता है तो पहले देख लिया करो, उसके बाद फिर वीडियो तो अपलोड हो जा रहता है, तो आप लोग दोबारा जाके नोट्स बनाया करो, पहले समझ लिया करो इन चीज़ों को। ठीक, तो समझना बहुत ज़रूरी है। एकीकृत वाटरशेड प्रबंधन कार्यक्रम, देखो यहीं तक छोड़ा था मैं कल, यहां से स्टार्ट करते हैं हम लोग। ये चालू कब हुआ था? एक अप्रैल दो हज़ार आठ की, पिछले वीडियो में बताया था। अच्छा, एक चीज़ करेक्ट कर लेना, पिछले वीडियो में मैं आपको मरुभूमि विकास वाला बताया था ना, मरुभूमि विकास कार्यक्रम, ड्राईलैंड डेवलपमेंट प्रोग्राम, उसका जो शुरुआत हुआ था संतानवे अंठानवे बताया था, वो सतहत्तर अठहत्तर है।
एक कई कई जगह पे, एक दो जगह पे साइट्स पे संतानवे अंठानवे दिया हुआ है, एक जगह पे सतहत्तर अठहत्तर दिया हुआ है, लेकिन मैंने दो तीन जगह से सोर्स से फिर देखा तो सतहत्तर अठहत्तर उसका ज़्यादा उपयुक्त आंसर होना चाहिए, ठीक है ना। तो उसको करेक्ट कर लेना। मरुभूमि विकास कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर, ठीक। अब इसको स्टार्ट करते हैं हम लोग। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना मैं आप लोग को बताऊंगा। दो कुछ कुछ योजनाएं हम लोग की छूटी हुई है, उसको मैं बोला हूं आप लोग को लास्ट में कवर करवाऊंगा करके, तो ये योजना को भी कवर करवा दूंगा मैं। तो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना को 26/10/2015 से वाटरशेड विकास घटक के रूप में शामिल किया गया। इसके एक कंपोनेंट के रूप में किसको शामिल किया गया? वाटरशेड विकास घटक के कंपोनेंट के रूप में किसको शामिल किया गया? प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना को शामिल किया गया। कब से शामिल किया गया? छब्बीस दस दो हज़ार पंद्रह से वाटरशेड विकास के एक कंपोनेंट के रूप में शामिल किया गया। ये जो प्रबंधन कार्यक्रम है इसका full form integrate watershed management programme, ठीक, इंग्लिश में भी लिख लेना अगर I W M P I, integrated watershed management programme है। ये क्या करता है कि वाटरशेड जितनी परियोजनाएं बनाई जा रही हैं अलग अलग राज्यों में, वाटरशेड डेवलप किया जा रहा है, उसको देखने का काम करता है, उसकी निगरानी का काम करता है, उसके प्रबंधन का काम करता है, उसके आ, उसको नियंत्रण करने का काम करता है, रेगुलेट करने का, और क्या करता है, उसकी निगरानी करने का, ठीक, आकलन कर भी करता है, उसका एनालिसिस भी करता है कि कौन सी चीज़ें कहां तक हो रही है, उसको करवाने का क्रियान्वयन का भी काम करता है, ठीक। तो ये सब काम एकीकृत वाटरशेड प्रबंधन कार्यक्रम का उद्देश्य है। अब देखो यहां पर डब्ल्यूडीसी पीएमकेएसवाई की मुख्य विशेषताएं, मतलब वाटर डेवलपमेंट कंपोनेंट है ना, वाटरशेड डेवलपमेंट कंपोनेंट पीएमकेएसवाई, ये दोनों एक हो गया ना, पीएमकेएसवाई इसके कंपोनेंट के रूप में आ गया, तो वाटरशेड डेवलपमेंट कंपोनेंट पीएम प्रधानमंत्री कृषि कृषि सिंचाई योजना की मुख्य विशेषताएं, ये जो है अब विशेषताएं हैं, क्या क्या विशेषताएं हैं। तो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, इसमें मैं शॉर्ट में लिखा हूं, आप लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हो, पूरा भी लिख सकते हो। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना वाटरशेड विकास का जो एक कंपोनेंट है को पूरा करने का जो लक्ष्य है, इन दोनों को एक साथ वाटरशेड के कंपोनेंट के रूप में जो पूरा करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है वो निर्धारित किया गया चार से सात वर्ष। इंपॉर्टेंट है, याद रखना इसको, चार से सात वर्ष के बीच इसको थोड़ा सा बढ़ाया गया, पहले कम था, थोड़ा सा बढ़ा के इसको क्या किया गया, चार से सात वर्ष कर दिया गया है। चार से लेके मिनिमम चार वर्ष, मैक्सिमम सात वर्ष में इसको आपको जो भी योजनाएं चलेगी, जो वाटरशेड डेवलप होगा और जो चीज़ें हैं वो खत्म करने का लक्ष्य रखा गया है। तीन चरण में इसको खत्म किया जाएगा। पहला चरण तैयारी चरण, दूसरा कार्य चरण और तीसरा समेकन एवं समापन चरण। तो तीनों चरण को हम लोग इंडिविजुअली देखते हैं, ठीक है। तो पहला चरण एक से दो वर्ष, पहला वर्ष और दूसरा वर्ष, देखो ये जो इंटीग्रेटेड जो कार्यक्रम है वो चालू हुआ, तो पहला और दूसरा वर्ष, पहला और दूसरा वर्ष में DPR report, development programme report, ठीक है, इसका फुल फॉर्म क्या, डेवलपमेंट प्रोग्राम रिपोर्ट, मतलब ऐसी रिपोर्ट, मतलब क्या क्या डेवलपमेंट हुआ, क्या क्या उन्नति हुई, क्या क्या कहाँ तक उस, उस जो वाटरशेड डेवलप किया जा रहा है या फिर कुछ और डेवलप किया जा रहा है, तो उसके तहत वो कार्यक्रम कहाँ तक पहुंचा, तो उसका डेवलपमेंट का एक रिपोर्ट तैयार करने को कहते हैं DPR report, development programme report. तो डेवलपमेंट प्रोग्राम रिपोर्ट तैयार करना है पहले और दूसरे वर्ष, और क्या करना है, क्षमता संवर्धन, मतलब जो इफिशियंसी है, जो कैपेसिटी है, उसको इंक्रीज करने की कोशिश करेगा पहला चरण में, पहला और दूसरा चरण में। देखो कोई भी वाटरशेड डेवलप करने का प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ तो पहला से दूसरा वर्ष क्या करेंगे, उसको डीपीआर रिपोर्ट तैयार करना है, डेवलपमेंट प्रोग्राम रिपोर्ट, और क्या करेंगे, क्षमता संवर्धन। अब जो भी टोटल वित्त आय रहेगा उसका एक परसेंट खर्चा होगा डीपीआर रिपोर्ट तैयार करने में, और क्षमता संवर्धन में कितना परसेंट खर्चा होगा, पांच परसेंट खर्च होगा। इंपॉर्टेंट है ये भी ध्यान रखना, डीपीआर रिपोर्ट तैयार करने में एक परसेंट, क्षमता संवर्धन में पांच परसेंट, मतलब क्षमता संवर्धन मतलब समझ गए ना, उसकी इफिशियंसी को इंप्रूव करने के लिए। दूसरा कार्य चरण होगा, सेकेंड स्टेप, जो एक से पहला से तो पहला दूसरा वर्ष ये दोनों काम होगा, दूसरा से तीसरा वर्ष क्या काम होगा, वाटरशेड विकास। अब वाटरशेड धीरे धीरे डेवलप होना चालू होगा। संपत्तिहीन व्यक्तियों के लिए आजीविका कार्यकलाप तथा उत्पादन प्रणाली एवं सूक्ष्म उद्यम शामिल हैं इसके अंतर्गत। जो व्यक्तियों के पास संपत्ति नहीं है, ठीक है, तो संपत्तिहीन व्यक्ति जो हैं उनके लिए आजीविका कार्यकलाप, मतलब ऐसे कार्यकलाप जिससे उनका जीवन यापन चल सके, तथा उत्पादन प्रणाली एवं सूक्ष्म उद्यम, छोटे छोटे उद्योग, ये भी इसके अंतर्गत दूसरे चरण के अंतर्गत शामिल है। मतलब इसके अंतर्गत सिर्फ वाटरशेड का विकास शामिल नहीं है, और ये भी काम संपत्तिहीन व्यक्तियों के लिए आजीविका का छोटा मोटा क्रियाकलाप, उत्पादन प्रणाली को डेवलप हो सके, सूक्ष्म उद्योग मतलब छोटे छोटे जो उद्योग होते हैं वो भी इसके अंतर्गत शामिल होते हैं। तो दूसरे तीसरे वर्ष क्या किया जाएगा, ये काम के लिए फोकस किया जाएगा सेकेंड स्टेप में, कार्य चरण में। थर्ड स्टेप समेकन एवं समापन चरण, जो लास्ट का, अब देखो मैं टोटल कितना साल में खत्म करना है भाई, चार से सात वर्ष में, तो पहला से दूसरा वर्ष ये हो गया, दूसरा से तीसरा वर्ष हो गया, अब तीन वर्ष हो गया, अब एक दो वर्ष जो लास्ट का बचे रहेगा, तीसरा से चौथा वर्ष, वो लास्ट चरण में क्या होगा, पूर्ण करना। अब ये सब जो काम है उसको क्या किया जाएगा, फिर लास्ट में लाके चौथा से सातवां वर्ष के बीच, अभी चाहे चार वर्ष में कंप्लीट हो जाए, थोड़ा सा देरी हो गया तो पांच वर्ष हो जाएगा, थोड़ा सा देरी हो गया तो सात वर्ष हो जाएगा, तो उसमें एक दो वर्ष में लास्ट में लेकिन टारगेट लेके चलना है कि यहाँ पर इसको कंप्लीट करना है। तो इतना कितना चरण होता है बोलेगा तो वाटरशेड डेवलपमेंट का तीन चरण में कंप्लीट होता है, ठीक, ये ये चीजें इसमें शामिल है। अब देखो समझ में आ रहा है, लागत कितना फंड दिया जाएगा, तो इस वाटरशेड डेवलपमेंट का अगर कहीं काम अगर पहाड़ी और दुर्गम क्षेत्र में किया जा रहा है, ऐसा क्षेत्र जहां पर पहाड़ वगैरह हैं या दुर्गम क्षेत्र है जहां पर पहुंचना मुश्किल होती है, मानव का, मनुष्य का पहुंचना मुश्किल है, गाड़ियों का पहुंचना मुश्किल है, ऐसे जगह पे अगर ये काम किया जा रहा है तो पंद्रह हज़ार रुपये प्रति हेक्टेयर दिया जाएगा, ठीक, एक हेक्टेयर के लिए पंद्रह हज़ार रुपये फंड जनरेट किया जाएगा। अगर मैदानी इलाके हैं, इनसे अन्य क्षेत्र मैदानी या अन्य कोई क्षेत्र है तो बारह हज़ार रुपये प्रति हेक्टेयर दिया जाएगा, ठीक। लेकिन आईएपी जिले के लिए, आईएपी का full form integrated action plan, integrated action plan कहाँ चलाया जाता है, जहाँ पर जनजाति और जनजाति क्षेत्र होते हैं, वहाँ पर जनजाति क्षेत्रों में जो प्लान चलाया जाता है उसको कहते हैं इंटीग्रेटेड एक्शन प्लान, आईएपी जिले। और उन जिलों को जो जनजाति जिले होते हैं जनजाति बाहुल्य जिले होते हैं उनको कहा जाता है आईएपी जिले। तो ऐसे जिलों के लिए पंद्रह हजार रुपये प्रति हेक्टेयर दिया जाएगा, ठीक है, समझ गए। तो ये तीन को याद रखना, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब उसके बाद integrated water management programme I W M P के केंद्र और राज्य, ये क्वेश्चन आया हुआ है, पहला क्वेश्चन, केंद्र और राज्य का अंश वित्त का फाइनेंस 90% पैसा कौन देगा? केंद्र सरकार देगी, और 10% कौन देगा? स्टेट गवर्नमेंट देगी, जिस स्टेट में वो परियोजना चल रही है। अच्छे से याद रखना, पिछले बार ये आया हुआ है तो अब पूरा पूरा चांसेस है ये सब आने का, ठीक। तो नॉर्मल चीज़ों में क्या होगा, पहले जो I W M P चल रहा था, इंटीग्रेटेड वाटरशेड प्रबंधन कार्यक्रम, लेकिन 26/10/2015 से तो वाटरशेड मैनेजमेंट के घटक के रूप में प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना को भी जोड़ दिया गया ना। तो उसके बाद तो पहले सिर्फ जब इंटीग्रेटेड वाटर मैनेजमेंट प्रोग्राम चल रहा था तब क्या था, 90 रेशियो 10 था सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट का। लेकिन जब P M K S Y watershed विकास घटक के तहत मतलब ये इस, इस, इसको ऐड किया गया, तब फिर क्या हो गया, 60 रेशियो 40 हो गया। 60% केंद्र सरकार देगी, 40% स्टेट गवर्नमेंट देगी, ठीक। तो ये आ सकता है। अब अब पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्य, नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं, आसाम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ये सब जो स्टेट्स हैं सेवन सीज जो बोलते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना, सात सात बहनें कहते हैं, इंडियन ज्योग्राफी में आप लोग पढ़ोगे तो सात सेवन सीज बोलते हैं नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स है उसको, और जहां जाने का रास्ता है, ठीक है, उसको कहते हैं बॉटल नेक। ये भी क्वेश्चन आ चुका है, बॉटल नेक किसको बोलते हैं करके, वहां जो जाने का जो छोटा सा रास्ता है उसको बॉटल नेक कहते हैं, ये भी ध्यान रखना। तो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना वाटरशेड विकास घटक के तहत इतना, और पूर्वोत्तर वो जो बताया वो, और पहाड़ी कोई राज्य है जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, तो वहां पे फिर से कितना 90 रेशियो 10, 90 रेशियो 10, 90% केंद्र सरकार, 10% इस जो वित्त है वो राज्य सरकार। अब देखो पहले साल के लिए कितना फंड देगा, कितना टोटल, कितना साल, मिनिमम 4 साल लेके चलते हैं अपन। तो 4 साल में पहले साल के लिए केंद्र सरकार 25% पैसा देगी, ठीक है, मतलब जो गवर्नमेंट जो पैसा देगी टोटल, जो पूरा टोटल फाइनेंस रहेगा, टोटल बजट रहेगा, उसका 25% पहला साल दिया जाएगा। दूसरा साल कितना दिया जाएगा, 40% दिया जाएगा। तीसरा साल कितना दिया जाएगा, 25% फिर से दिया जाएगा, और चौथा साल 10% दिया जाएगा, ठीक है। तो 25 25 50 और 40 10 50, मतलब टोटल 100% पैसा ऐसे धीरे धीरे करके हर साल दिया जाएगा, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक। अब वर्षा सिंचित या अवक्रमित क्षेत्र या सिंचाई उपलब्ध नहीं है ऐसे क्षेत्र, देखो अवक्रमित क्षेत्र किसको बोलते हैं, ये भी काम आएगा आपके, एक क्वेश्चन आया हुआ है, आप जब देखोगे ना वो क्वेश्चन को तब याद करना, ठीक है, तो समझ में आ जाएगा आपको। ये इसको मैं समझा दिया हूं, अब जब आप वो क्वेश्चन सॉल्व करोगे जब प्रीवियस ईयर का, तो आप जब उस क्वेश्चन पे पहुंचोगे तो ध्यान रखना अवक्रमित क्षेत्र क्या होता है मैं बता देता हूं। देखिए ऐसा क्षेत्र जहां जलवायु परिवर्तन के कारण, है ना, जलवायु परिवर्तन हो या फिर बहुत ज़्यादा वर्षा हो या फिर उर्वरकों के ज़्यादा प्रयोग के कारण मिट्टी जो है वो अनुपजाऊ हो, हो चुकी है, ऐसे है ना, मिट्टी जो है वो खराब हो चुकी है, उत्पादकता उसकी कम हो चुकी है, ऐसे क्षेत्र को कहते हैं अवक्रमित क्षेत्र। अब पूरे वर्ल्ड में वन फोर्थ हिस्सा, वर्ल्ड में जितनी भी भूमि है उसका वन फोर्थ हिस्सा अवक्रमित क्षेत्र हो चुका है। मतलब समझ में आया, काम का नहीं रह गया है, मिट्टी अनुपजाऊ हो चुकी है। जलवायु परिवर्तन हो, चाहे वो अम्ल वर्षा हो, चाहे वो अधिक बारिश हो, मिट्टी का कटाव हो, पेड़ का काटना हो, पर्यावरण प्रदूषण हो, इन सब चीज़ों के कारण भूमि क्या हो चुकी है, वर्ल्ड की वन फोर्थ टोटल लैंड का वन फोर्थ हिस्सा क्या हो चुका है, अवक्रमित हो चुका है। तो याद रखना अवक्रमित क्षेत्र किसको बोलते हैं, ऐसा क्षेत्र जहां वर्षा से सिंचित होता है, केवल वर्षा पहुंचता है, उसके बाद उसके जल के लिए क्या है, कोई और रिसोर्स अवेलेबल नहीं है ऐसे क्षेत्र, वो क्षेत्र वर्षा सिंचित क्षेत्र या अवक्रमित क्षेत्र या जहां पर सिंचाई उपलब्ध ही नहीं है ऐसे क्षेत्र। 5000 हेक्टेयर क्षेत्र में ऐसे तरीके 5000 हेक्टेयर क्षेत्र में माइक्रो वाटरशेड समूह शामिल है। मतलब ऐसे क्षेत्र 5000 हेक्टेयर के क्षेत्र में क्या किया डेवलप जाएगा, माइक्रो वाटरशेड डेवलप किया जाएगा। ये भी इंपॉर्टेंट है, 5000 हेक्टेयर वाला ध्यान रखना। तो उसमें क्या किया जाएगा, माइक्रो वाटर। अब माइक्रो वाटरशेड क्या है पिछले वीडियो में जाके देखना, मैं बताया हूँ इसको, micro watershed, mini watershed है, है ना, वो सब चीज़ बताया हूँ। तो माइक्रो वाटरशेड जो है वो फिर से नहीं बता रहा हूँ। तो वो चीज़ जो है वो डेवलप किया जाएगा, उस समूह में यहाँ पर शामिल किया जाएगा पाँच हज़ार हेक्टेयर क्षेत्र को, ठीक है, जो इसके अंतर्गत आता है जहां सिंचाई सुविधा वगैरह उपलब्ध नहीं है। तो ये समझ में आ गया कितना चरण होता है, क्या क्या लागत होता है, सब है, एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद रखना, ठीक है। और क्या क्या बता आता है वो भी मैं बताते जा रहा हूं, ठीक है, तो ध्यान रखना, उसको इंपॉर्टेंट लगा लेना। संस्थागत ढांचा, संस्थागत ढांचा, अब इसका देखना है आप लोग को, ढांचा का मतलब क्रियान्वयन। अब जो स्तर कितना होता है इसका, कितना लेयर होता है, एक क्वेश्चन यहां से आया है, ठीक, तो इसको भी अच्छे से देखना, मैं पूरा बताते चलूंगा कि कहां कहां से क्या क्या हुआ है और कौन सा क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो लेयर को आपको अच्छे से देखते हुए चलना है। अब पहला लेयर जो है, मतलब अब देखो मंत्रालय स्तर है, फिर राज्य स्तर पे कौन सा क्रियान्वयन एजेंसी है, एक तरीके से कह सकते हैं संस्थागत ढांचा का मतलब स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर जो है वो डेवलपमेंट अथॉरिटी या क्रियान्वयन एजेंसी वाला जो काम है वो। तो राज्य स्तर पर कौन है, जिला स्तर पर कौन है, परियोजना स्तर पर और नीचे ग्रामीण स्तर पर कौन सी क्रियान्वयन एजेंसी है, वो वो चीज़ है। तो मंत्रालय स्तर पर कौन से, भूमि संसाधन विभाग, ठीक है। भूमि संसाधन विभाग क्या करता है, मंत्रालय स्तर मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के मिनिस्ट्री लेवल पे, तो भूमि संसाधन विभाग क्या करता है, एक संचालन समिति का गठन करता है, ठीक है। और उस संचालन समिति का अध्यक्ष जो रहता है वो एक सचिव रहता है, ठीक, जो सेक्रेटरिएट लेवल का रहता है वो सचिव जो रहता है उस संचालन समिति का अध्यक्ष रहता है, ठीक है। किसका, जिस संचालन समिति का गठन कौन करती है, भूमि संसाधन विभाग करती है, ठीक है। तो यह समिति, अब एक पॉइंट, अब इसमें ये तो मैं बता दिया, कुछ चीजें मैं लिखा नहीं हूं, आप लोग लिखिए उसको, ठीक, नोट करिए। यह समिति अन्य के साथ साथ राज्यों के प्रस्ताव का मूल्यांकन करती है और स्वीकृति देती है। देखो ये सब काम तो करती है, एक तो भूमि संसाधन विभाग क्या करता है, संचालन समिति गठित करेगा, उसका अध्यक्ष कौन रहेगा, सचिव रहेगा। अब ये जो समिति रहती है मंत्रालय स्तर पर जो संचालन समिति रहती है वो अलग अलग स्टेट से प्रस्ताव आएगा कि हमारे यहाँ वाटरशेड डेवलप करना है और ये आजीविका क्रियाकलाप के लिए सूक्ष्म उद्यम डेवलप करना है, ऐसे करके अलग अलग स्टेट्स जैसे छत्तीसगढ़ राज्य जो हमारा जो है वो प्रस्ताव भेजा, तो उस प्रस्ताव को देखेगी और उसको स्वीकृति देने का काम भी ये मंत्रालय स्तर की जो समिति रहती है ना, ये संचालन समिति, वो वही काम करती है, ठीक। तो इस चीज को नोट डाउन कर लेना। नेक्स्ट पॉइंट, इस समिति में अब देखो ये समिति में कम से कम मैं बताऊं आपको 25 से 30 डिपार्टमेंट आते हैं। अब वो 25 से 30 डिपार्टमेंट आप बोलोगे आपको चाहिए, ठीक है, अगर कहीं पूरे डिपार्टमेंट का नाम याद करना है आपको तो मैं आपको telegram channel पे शेयर कर दूंगा, बताना कमेंट सेक्शन में। लेकिन जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट समिति है जो मेरे हिसाब से आप लोग को ध्यान देना चाहिए वो चीज़ आप लोग को मैं बता दे रहा हूँ। इस समिति में भूमि संसाधन विभाग, नीति आयोग, विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्रालय, कृषि सहकारिता ग्रामीण विकास मंत्रालय शामिल है। कृषि मंत्रालय, सहकारिता मंत्रालय, सहकारिता मंत्रालय एक नया मंत्रालय बना है जिसके जो मंत्री बनाए गए हैं सहकारिता मंत्री, वो कौन है? श्री अमित शाह जी हैं, ठीक है। तो याद रखना इसको, तो नया मंत्रालय गठित किया गया क्योंकि ये तो कृषि मंत्रालय, सहकारिता मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय, ये जो एटसेट्रा, ये सब जो मंत्रालय वो शामिल है। इसके अलावा भी 25-30 और मंत्रालय शामिल है। अगर आप बोलोगे तो मैं आपको telegram channel में शेयर कर दूंगा, नोट कर लेना कॉपी में, नोट्स में, ठीक है। अभी यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ। नेक्स्ट पॉइंट, वाटरशेड प्रबंधन के क्षेत्र में 3 से 5 विशेषज्ञ और 3 प्रतिष्ठित गैर सरकारी संगठन शामिल है। देखो इसमें क्या होता है, ये वाला जो सम, सम, समिति है संगठन में जो मंत्रालय स्तर का रहता है उसमें 3 से 5 स्पेशलिस्ट लोगों को जो इसके जानकार हैं उनको शामिल किया जा सकता है, और 3 प्रतिष्ठित गैर सरकारी संगठन जो गवर्नमेंट नहीं है, ऑर्गेनाइजेशंस तो हैं लेकिन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस नहीं हैं, non profitable non government organisations हैं, 3 प्रतिष्ठित गैर सरकारी संगठनों को इसमें शामिल किया जाता है। अगर पूछा तो आप लोग को पता रहना चाहिए, ठीक है। तो इसको नोट डाउन कर लेना, 3 पॉइंट जो बताया हूँ। नेक्स्ट देखते हैं राज्य स्तर सेकंड। अब यहां पर से नीचे उतरो थोड़ा, मंत्रालय स्तर से नीचे आए तो स्टेट लेवल पे, स्टेट लेवल पे एक नोडल एजेंसी होती है जिसका नाम है SLNA। पूरा फॉर्म आपको लिखना है, full form state level nodal agency. क्या कहते हैं इसको? State level nodal nodal agency, राज्य के लेवल का नोडल एजेंसी जो रहता है वो, ठीक। तो SLNA करके भी दे सकता है। तो यहां पर जो एजेंसी काम करती है उसमें राज्य में IWMP के लिए समर्पित संस्था है, इसमें कुछ कुछ खास पढ़ने वाला कुछ है नहीं। तो राज्य में स्टेट ये एजेंसी काम करती है। इसके नीचे अगर उतरेंगे तो फिर थर्ड नंबर पे आता है जिला स्तर। जिला स्तर पे काम करती है जो समिति वाटरशेड प्रकोष्ठ सह डाटा केंद्र। वाटरशेड प्रकोष्ठ सह डाटा केंद्र मतलब वाटरशेड डाटा सेंटर, ठीक है, वाटरशेड डाटा सेंटर, वाटरशेड प्रकोष्ठ सह डाटा केंद्र, ये जिला स्तर पर जो प्रबंधन इकाई होती है, कार्यान्वयन इकाई वो होती है, ठीक है। तो ये क्या करती है, जिला स्तर पर जो होती है वो उसमें पॉइंट नोट करना। राज्य सरकारों के विवेक के अनुसार जिला ग्रामीण विकास एजेंसी, जिला परिषद, जिला स्तरीय क्रियान्वयन एजेंसी विभाग में WCDC स्थापित किया गया है। मतलब इसको स्थापित किया गया है कहाँ कहाँ पर? जिला ग्रामीण विकास एजेंसी, जिला परिषद, जिला स्तरीय क्रियान्वयन कार्यान्वयन एजेंसी और विभाग में, ठीक है। इतने जगह पर क्या डेवलप किया गया है? वाटरशेड प्रकोष्ठ सह डाटा केंद्र जिला स्तर पर डेवलप किया गया है, जो बोला हूं उसको नोट डाउन कर लेना, ठीक है। इसमें इतना ही है। तो अब ये काम क्या है इसका, मेन जो मैं आपको बता रहा हूं, जो लिखवा रहा हूं, वो उतना रिलीवेंट उतना नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूं कि ये काम क्या है। मेनली यहाँ पर क्रियान्वयन एजेंसी ये है, यहाँ पर क्रियान्वयन एजेंसी ये है, जिला स्तर पर ये है क्रियान्वयन एजेंसी, वही याद करना है जो मैं यहाँ पे लिखा हूँ वो, लेकिन फिर भी आप नोट करके रख लीजिए अगर कुछ आ गया तो, ठीक है। नीचे अगर आप उतरेंगे तो परियोजना स्तर पर क्या आएगा, परियोजना क्रियान्वयन एजेंसी, इंपॉर्टेंट है ये परियोजना क्रियान्वयन एजेंसी, ठीक है। जो परियोजना है, जो प्रोग्राम है, programme implementation agency, programme implementation agency PIA बोलते हैं, ठीक। तो प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन एजेंसी परियोजना स्तर पर इसको इंप्लीमेंट करने का काम करती है। तो पीआईए के रूप में कार्य करने के लिए पंचायतें, सरकारी और गैर सरकारी एजेंसियां चुनी जा सकती हैं। तो परियोजना क्रियान्वयन एजेंसी के रूप में कौन कौन सी एजेंसी चुनी जा सकती है, क्या क्या एजेंसी, सरकारी और गैर सरकारी एजेंसियां इसके रूप में चुनी जा सकती हैं, ठीक है। ये पॉइंट भी नोट कर लेना। और प्रत्येक पीआईए में फिर से वही तीन से चार विशेषज्ञ होता है, एक विकास दल होगा। देखो हर पीआईए में जो प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन एजेंसी है, इसमें क्या होगा, तीन से चार विशेषज्ञ होंगे और तीन से चार विशेषज्ञ से मिलके एक वाटरशेड विकास दल बनेगा। तीन से चार तकनीकी विशेषज्ञों का एक वाटरशेड विकास दल होगा, किसमें, पीआईए में। हर पीआईए में तीन से चार विशेषज्ञों का एक वाटरशेड विकास दल होगा, ठीक। अब वो ग्रुप होगा एक जो इसके डेवलपमेंट के लिए सुझाव देगा, इसको भी नोट कर लेना। अब नीचे उतरना है ग्राम स्तर, पांचवा स्तर, फील्ड स्तर पर ग्राम सभा द्वारा, ठीक। अब ये आपको मैं डिटेल में बता रहा हूं क्योंकि इसमें जो प्रतिनिधि होते हैं, पहला चीज तो यहां से एक क्वेश्चन बनेगा जब आप पूरा इसको पढ़ेंगे, ठीक है। ये जो पूरा है इसको मैं जब पढ़ा लूंगा तो यहां से एक क्वेश्चन आया है, ये सब मिला के कथन करण वाला आया है, जो पूरा पढ़ा लूंगा तब वो क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो बन जाएगा। एक क्वेश्चन आया है कि ये कितने स्तर का होता है, जो संस्थागत ढांचा होता है कार्यान्वयन एजेंसी, वो कितने स्तर की होती है। तो टोटल कितना हुआ, एक दो तीन चार पांच, तो पांच स्तर का हुआ। एक क्वेश्चन यहां से आ गया और एक क्वेश्चन जो पढ़ाने वाला हूं वहां से आया है। एक क्वेश्चन जो पिछला बताया हूं यहां पर, ये नाइन्टी रेशियो टेन वो वाला आया, तीन क्वेश्चन यही बन गया आप लोग का। अब देखो ग्राम स्तर में फील्ड स्तर पर कौन सी समिति होती है, तो ग्राम सभा द्वारा क्या किया जाता है, ग्राम स्तर पर ग्राम सभा के द्वारा फील्ड स्तर पर, है ना, ग्राम सभा के द्वारा फील्ड स्तर पर एक समिति का चयन किया जाता है। कौन चयन करती है, ग्राम सभा। संचालन करने का काम कौन करती है, ग्राम सभा, ठीक। अब उस समिति में कौन कौन शामिल होते हैं वो मैं आपको बताते चलता हूं। तो टोटल मतलब मिनिमम कितने सदस्य होंगे उस समिति में, दस सदस्य होंगे टोटल। कहां पर, जो फील्ड स्तर पर ग्राम सभा द्वारा चयनित समिति है ग्राम स्तर पर, उसमें कितने सदस्य होंगे, कम से कम कितने, मिनिमम कितने सदस्य होंगे, दस सदस्य होंगे। अब उसमें दस सदस्यों में से सेल्फ हेल्प ग्रुप, स्व सहायता समूह में आपको पढ़ाया हूं, तो स्व सहायता समूह से आधे सदस्य चुने जाएंगे, ठीक। स्व सहायता समूह जो काम करते रहते ग्राम सभा स्तर पर, तो वहां से आधे सदस्य चुने जाएंगे। उसके बाद कौन होने चाहिए, एसटी या एससी के प्रतिनिधि। एससी या एसटी समुदाय है वहां ग्राम सभा में, तो उस समुदाय के एक प्रतिनिधि उसमें शामिल होने चाहिए।
ठीक है, किसमें, इन 10 सदस्यों में। आधे सदस्य तो एसएचजी से, सेल्फ हेल्प ग्रुप से, उसके बाद एक सदस्य कौन, एसटी या एससी के प्रतिनिधि होने चाहिए, महिलाएं होनी चाहिए उसमें कुछ, भूमिहीन व्यक्ति होनी चाहिए, होना चाहिए एक जन, वाटरशेड विकास दल, वाटरशेड विकास दल का ये कौन करेगा, गवर्नमेंट इसको चूज करेगा। जो सरकार है, राज्य सरकार, वो वाटरशेड विकास दल में एक प्रतिनिधि को चूज करेगी। वाटरशेड विकास दल मतलब गवर्नमेंट का रिप्रेजेंटेटिव होगा वो, ठीक है, तो वाटरशेड विकास दल का एक प्रतिनिधि होगा और अन्य सदस्य होंगे, अदर अन्य सदस्य। अब इसको चुनाव कैसे होगा मैं बताते जाता हूँ। सदस्यों का चुनाव, सब सदस्यों का चुनाव ग्राम सभा में मतदान से होगा। देखो बहुत जगह ऐसा भी होता है ग्राम सभा में कि यहाँ पर कोई जाना नहीं चाहता है, तो नहीं जाना चाहेगा तो क्या होगा कि जो जाना चाहता है, एक, एक आदमी है या दो आदमी है तो जाना चाहते हैं तो वो लोग को डायरेक्ट भेज दिया जाएगा। अगर कहीं ज़्यादा हो गए, बहुत से लोग जाना चाहते हैं, 5 से 6 लोग हैं, सेलेक्ट 2 लोग को करना है केवल, या 20 लोग हो गए, सेलेक्ट 10 लोग को करना है, तब क्या होगा, चुनाव होगा, तो मतदान होगा मतलब, तो ग्राम सभा में मतदान होता है। और नहीं जाना चाहेंगे तो जो खड़े होते हैं वही चले जाता है डायरेक्ट। अध्यक्ष, इस समिति का जो अध्यक्ष होगा वो ग्राम सभा द्वारा ही चयनित होगा, उन्हीं सदस्यों में से, ग्राम सभा के सदस्यों में से ग्राम सभा द्वारा चयनित होगा। जो इसका एक सचिव होगा जो क्या करेगा, रजिस्टर में कार्यवाही को नोट करेगा, जो भी कार्यवाही होगी उस रजिस्टर में पूरा आय व्यय का लेखा जोखा और कार्यवाही को नोट करेगा। तो एक सचिव होगा जो रजिस्टर में कार्यवाही को नोट करेगा। तो ये सचिव जो है वो इस ग्राम सभा का सचिव नहीं होना चाहिए, ठीक है, वो अलग होगा, वो कोई व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति हो सकता है सचिव इसका। ये ग्राम सभा का सचिव वाला सचिव नहीं है, ग्राम पंचायत का सचिव नहीं, कोई भी सचिव हो सकता है। इसका भी चुनाव ग्राम सभा करेगी और रजिस्टर में वो क्या करेगा, नोट करेगा। इन सबको, सदस्य को, इसका जो सदस्य रहेंगे, सचिव रहेगा इसका, और एक क्या किया जाएगा, इसको एक निश्चित वेतन दिया जाता है। इस लोग का सैलरी भी तो रहेगा ना भाई, तो एक निश्चित वेतन दिया जाता है जो बजट का, जो टोटल प्रशासनिक लागत है ना, बजट का 10%, इसके लिए जो बजट आएगा टोटल, मतलब ये जो IWMP इसके लिए जो बजट होता है उसका 10% बजट जो रहता है वो प्रशासनिक लागत के लिए खर्च किया जाता है। प्रशासनिक लागत में इस टोटल, इसके टोटल बजट का 10% किसमें खर्च किया जाता है, प्रशासनिक लागत के लिए सेफ रखा जाता है दस, 10% को। उसी प्रशासनिक लागत से किसको एक निश्चित वेतन मिलेगा, किसको, ये जो, ये जो अध्यक्ष और सदस्य रहेंगे उन लोगों को क्या मिलेगा, उसी प्रशासनिक लागत से 10% जो है प्रशासनिक लागत का, उस, ये जो प्रशासनिक लागत के लिए रखा जाएगा उससे वेतन मिलेगा। इस समिति का ग्राम स्तर पर जो सब ये समिति रहेगी उसका एक बैंक खाता होगा। इस समिति का, जैसे सेल्फ हेल्प ग्रुप का एक बैंक खाता होता है ना, वैसे ही इस समिति का भी एक क्या होगा, बैंक का अकाउंट होगा, जहां पर वो क्या करेंगे, बचत को जमा करेंगे। और अब उसके बाद पैसा निकालने के लिए सचिव, ये जो सचिव है ना, कहाँ गया वो सचिव, ये, ये सचिव और विकास दल, ये जो विकास दल, वाटरशेड विकास दल के एक प्रतिनिधि जो गवर्नमेंट द्वारा सेलेक्ट किया गया, तो ये सचिव और विकास दल, इन दोनों का पैसा निकालने के लिए सिग्नेचर चाहिए रहेगा, तब उस बैंक खाते से आप पैसा निकाल सकते हैं समिति के लोग। ठीक, ये समझ गए आप लोग।
इसका पंजीयन, इस समिति का पंजीयन सोसाइटी रजिस्ट्रीकरण अधिनियम 1860 के तहत क्या किया जाता है, ये पंजी, ये समिति पहले नियुक्त किया जाएगा और इस समिति का फिर क्या किया जाएगा, पंजीयन किया जाएगा। सोसाइटी रजिस्ट्रीकरण अधिनियम 1960 क्वेश्चन आ चुका है। तो ये आप देख लेना, ये जब आप पूरा पढ़ोगे ना, मैं जितना पढ़ाया हूँ तो उससे आपका एक क्वेश्चन बनेगा जो पेपर में सोलह सत्रह में पेपर में आया हुआ है, तो ये भी आप देख लेना, ठीक। तो यहाँ से एक सवाल बन जाएगा आपका। इसके बाद निगरानी करने का, विजिलेंस करने का, इंस्पेक्शन करने का काम कौन करता है, वाटरशेड समिति का अध्यक्ष करता है। वाटरशेड समिति का अध्यक्ष क्या करेगा, रिपोर्ट तैयार करेगा, है ना, डेवलपमेंट रिपोर्ट तैयार करेगा ये जो अध्यक्ष है वो। और ये डेवलपमेंट रिपोर्ट वाटरशेड समिति का अध्यक्ष जो है रिपोर्ट तैयार कर तीन महीने के अंदर उसको कहाँ भेजेगा, तीन माह में रिपोर्ट तैयार करके कि यहाँ कितना काम हो रहा है, कितना नहीं हो रहा है, बजट कितना आए व्यय, खर्चा वर्चा सब डिसाइड करके क्या करेगा, जिला स्तरीय वाटरशेड समिति, थोड़ा ऊपर ये वाला जिला स्तर वाले, जिला स्तरीय वाटरशेड समिति को तीन माह में रिपोर्ट तैयार करके भेजेगा। उसके बाद जिला स्तरीय वाटरशेड समिति अपनी अनुशंसा किसको देगी, राज्य स्तरीय नोडल एजेंसी को देगी। इसका रिपोर्ट इसके पास, इसके बाद थोड़ा सा और ऊपर राज्य स्तर की जो नोडल एजेंसी है एस एल एन ए, उसको क्या करेगी, जिला स्तरीय वाटरशेड समिति उस रिपोर्ट को भेज देगी। उसके बाद राज्य स्तरीय नोडल एजेंसी जो है उस रिपोर्ट का ये करके देख लेगा कि कितना कितना काम हुआ है, कैसे कैसे और इसको इंप्लीमेंट करके आगे बढ़ाना है, ठीक। तो इस तरीके से यहाँ पर पूरा पूरा काम होता है, ठीक। क्लियर है सब चीजें, ठीक है, क्लियर है सब चीज। अब देखो ये तो चीज हो गया आपका जो मैं बताया हूं उसको ध्यान रखना है। चार, तीन से चार क्वेश्चन बताया हूं आपको यहां पर, चार क्वेश्चन लगभग आसपास, ठीक। और भी क्वेश्चन आए हुए हैं जो आप जितना बताया हूं उसमें से आप क्वेश्चन बना के देख लेना, एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा। एक तो कल बता दिया था जो एक अप्रैल 2008 इसका डेट था वो है ना, और आज तीन चार पांच क्वेश्चन बता दिया, वो सबसे आपका पूरा क्वेश्चन आपका बन जाएगा, पिछला आप जो भी है वो देख लेना। नई पहल, हेडिंग डालो, नई पहल, जो नया चीज़ें इसमें चल रही हैं उन चीज़ों को भी आपको बता दे रहा हूँ, हो सकता है आ जाएगा, अभी तक आया नहीं है लेकिन आने का पूरा चांसेस है। नया पहल मतलब कि जो एप्लीकेशन इसमें चल रहे हैं, जो भुवन ऐप पोर्टल चल रहा है, वो सब चीज़ों के बारे में बता रहा हूँ, तो नोट डाउन करना। परियोजना की निगरानी के लिए ग्रामीण विकास मंत्री द्वारा, मैं आपको बोला था पिछले वीडियो में, ग्रामीण विकास मंत्री कौन है सेंटर में और स्टेट में, एक भी जन का कमेंट नहीं आया आप लोग का। थोड़ा सा क्या रहिए, अटेंटिव रहिए, ठीक है ना, थोड़ा सा अटेंटिव रहना है आप लोग को। जब मैं बोल रहा हूँ कि आप लोग उसको सर्च करिए, आप लोग को याद रहेगा, आप लोग सर्च करेंगे तो, तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट में जो ग्रामीण विकास मंत्री है और स्टेट गवर्नमेंट में है, वो दोनों को आप लोग को कमेंट में पिन करना आप लोग मेरे को, ठीक। 19 फरवरी 2015 को, तो परियोजना की निगरानी के लिए ग्रामीण विकास मंत्री द्वारा 19 फरवरी 2015 को इसरो और NRAC national rural agricultural corporation द्वारा विकसित सृष्टि और सृष्टि, दृष्टि और भुवन ऐप, तीन ठो ऐप बनाया गया है, इसरो और एनआरएसी, ये दोनों मिल के क्या किए हैं, तीन ऐप बनाए हैं। क्या नाम है तीनों ऐप का? सृष्टि, दृष्टि और भुवन ऐप, तीन ऐप बनाए हैं। अब धीरे धीरे करके लिखो, सृष्टि डैश डालना। सृष्टि ऐप क्या करता है? निगरानी, मूल्यांकन, परिवर्तन आकलन, वाटरशेड प्रबंधन योजना बनाने और डीपीआर रिपोर्ट तैयार करने में जानकारी उपलब्ध कराने जीआईएस आधारित एक पोर्टल है। ग्राफिकल इंटरफेस आधारित एक पोर्टल है जो क्या करता है, जो इसी के लिए निगरानी, मूल्यांकन और परिवर्तन का आकलन करने और DPR report, development programme report तैयार करने के लिए क्या करता है, डाटा उपलब्ध कराता है, जानकारी उपलब्ध कराता है। कौन सा ऐप? सृष्टि ऐप, ठीक है। नेक्स्ट ऐप है दृष्टि। दृष्टि क्या करता है, जो इंटीग्रेटेड वाटर मैनेजमेंट प्रोग्राम है उन परियोजनाओं की रियल टाइम निगरानी के लिए अभी क्या चल रहा है उस परियोजना में, तो उसका निगरानी करता है। रियल टाइम निगरानी के लिए फील्ड से चित्र लेने सहित डाटा प्राप्त करने का मोबाइल ऐप है। वहां पर डायरेक्ट क्या करेगा, ये जो रहेगा वो फील्ड से रियल टाइम अभी सिचुएशन, करंट सिचुएशन क्या है उसका पिक्चर लेके क्या करता है वो उसको चित्र लेने सहित डाटा को कलेक्ट करने का एक मोबाइल ऐप है। कौन सा? दृष्टि। तो सृष्टि के बारे में भी याद रखना, दृष्टि के बारे में भी याद रखना। नेक्स्ट पॉइंट, आईडब्ल्यूएमपी में मतलब इंटीग्रेटेड वाटर मैनेजमेंट प्रोग्राम में महालेखा नियंत्रक कार्यालय द्वारा विकसित सार्वजनिक वित्त प्रबंधन प्रणाली का प्रयोग आईडब्ल्यूएमपी के क्रियान्वयन के दौरान लगभग रियल टाइम भुगतान करने, व्यय फाइल निष्पादित करने और निधियों के व्यय करने की जानकारी के लिए किया जा रहा है। देखो इसमें क्या बोल रहा है, नियंत्रक महालेखक कार्यालय द्वारा, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा कैग, ठीक है, तो इसमें जो कार्यालय है उसके द्वारा क्या किया जा रहा है, क्रियान्वयन के दौरान आई डब्ल्यू इसके जो इम्प्लीमेंटेशन के दौरान इसमें जो जो पेमेंट किया जा रहा है उसको, है ना, और आय व्यय का जो फाइल है, इनकम का और आउटकम का जो फाइल है, इसको क्या किया जा रहा है, इसमें इसी का मेजर करने के लिए क्या किया जा रहा है, इसके निधियों का व्यय की जानकारी, इसका जो जानकारी है उसको क्या किया जा रहा है, जानकारी रखने के लिए, है ना, तो इसके आय व्यय की जानकारी रखने के लिए तो इसकी आय व्यय का जानकारी रखने के लिए सार्वजनिक वित्त प्रबंधन प्रणाली का प्रयोग किया जा रहा है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, मतलब इसमें इनकम आउटकम कितना हुआ है और पेमेंट कितना हुआ है, रियल टाइम भुगतान कितना हुआ है, वो सब चीज़ों की जानकारी इसके माध्यम से, सार्वजनिक वित्त प्रबंधन प्रणाली के माध्यम से रखा जा रहा है। जो बोला हूँ वो लिख लेना, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। नेक्स्ट पॉइंट, भूमि संसाधन विभाग ने आईडब्ल्यूएमपी परियोजना निगरानी और मूल्यांकन हेतु नया पहल किया है। भूमि संसाधन जो विभाग है उसने नया पहल किया है, एक एक तो कमेटी बनाई है, वो मैं आपको बताता जाता हूँ। नए राज्य में पहले से ही स्वतंत्र एजेंसी चुन ली है। देखो इसमें क्या हुआ है, हर राज्य ने क्या किया है, एक तो अलग-अलग एजेंसी चुन ली है जो इसका डेवलपमेंट के लिए काम करता है, जो सिफारिश करता है केंद्र सरकार को कि हमारे यहाँ इतना तो क्या किया, इतना फंड जनरेट करने की जरूरत है, इतना वाटरशेड डेवलप कराना है, ऐसे करके अलग-अलग राज्यों ने क्या किया है, अलग-अलग अपना एजेंसी चुन लिया है, ठीक है। लेकिन भूमि संसाधन विभाग ने क्या किया है, पूर्व, ये पूर्व देखो, उत्तर, पश्चिम और उत्तर पूर्व, तीन जगह, पूर्वोत्तर मतलब बोला जाए पूर्वोत्तर, तीन एजेंसी नियुक्त की है। भूमि विकास मंत्रालय ने उत्तर में, पूर्व, पश्चिम में और उत्तर पूर्व में तीन एजेंसी नियुक्त की है। किसके लिए? इसी के निगरानी के लिए, ठीक है। और दक्षिण और पूर्व के लिए चयन प्रक्रिया चल रही है, दक्षिण के लिए और पूर्व के लिए चयन प्रक्रिया चल रही है, और तीन ठो उत्तर में, पश्चिम में और उत्तर पूर्व में निगरानी समिति का गठन किया है, ठीक है, एजेंसी को नियुक्त किया है। बाकी स्टेट्स में भी अपनी अपनी खुद की एजेंसी नियुक्त कर ली गई है, लेकिन भूमि संसाधन विभाग ने तीन ठो एजेंसी नियुक्त किया है, ठीक, अभी वर्तमान में। अब बाकी ये दक्षिण में और पूर्व में एजेंसी नियुक्त करने की प्रक्रिया चल रही है, ठीक, ये भी नोट कर लेना। समामेलन, नेक्स्ट पॉइंट डालना, समामेलन। समामेलन का मतलब क्या होता है? और अपना कंपोनेंट को ऐड करना, दूसरी जो योजनाएं चल रही है उसको भी साथ में ऐड कर लेना, जो सेम तरीके का स्टेट में भी बहुत सारी योजनाएं चलती रहती है इससे रिलेटेड, उसको सबको ऐड करके सम, इसमें ऐड कर लेना एक टाइप की योजनाओं को, ताकि जल्दी से जल्दी काम हो सके, उसको कहते हैं समामेलन। तीन उद्देश्य हैं समामेलन के। पहला, उपलब्ध बजट का अधिकतम उपयोग, जितना भी बजट अवेलेबल कराया जा रहा है उसका ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग किया जा सके। दूसरा, केंद्र और राज्य की संगत स्कीमों के साथ समामेलन, जैसे कि केंद्र में सेम स्कीम चल रहा है, राज्य में भी सेम स्कीम चल रहा है, तो उसको क्या कर दिया जाए, कंबाइन करके एक कंपोनेंट के रूप में कंबाइन कर दिया जाए और उसके बाद फिर तेजी से काम हो सके। तीसरा, परियोजना क्रियाकलापों का प्राथमिकता निर्धारण, कौन सा कार्यकलाप पहले किया जाएगा, कौन सा बाद में किया जाएगा, उसका प्राथमिकता का निर्धारण करना, ठीक, तीन इसका उद्देश्य है। तो इसके तहत क्या क्या किया गया, वाटरशेड विकास परियोजना के गुण, गुणवत्तापरक ढंग से और समय पर निष्पादन से है। इसका मतलब क्या है, परियोजना के अच्छे ढंग से क्या है, निष्पादन से है, ताकि जो परियोजना चल रही है वो अच्छे ढंग से क्या हो सके, इंप्लीमेंट हो सके, ठीक है। नेक्स्ट, सभी राज्य में गोवा को छोड़कर, याद रखना इसको, गोवा को छोड़कर सभी राज्य में मुख्य सचिवों से 2 फरवरी 2017 को अनुरोध किया गया है इस चीज़ के लिए कि जो एक साथ जो परियोजनाएं चल रही हैं उसको एक साथ करके कंबाइन करके जल्दी से जल्दी इसको पूरा किया जाए। 2 फरवरी 2017 से यह अनुरोध किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट, परियोजनाओं में केंद्र और राज्य दोनों की स्कीमों को शामिल करते हुए उपयुक्त समामेलन ढांचा तैयार करने की कार्यवाही शुरू की गई है। देखो, केंद्र में जो स्कीम चल रहा है वो और राज्य में जो स्कीम चल रहा है वो, दोनों को क्या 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 करके समामेल करके, मतलब कि एक करके उस पर क्या किया जाए ताकि जल्दी से जल्दी इस पर काम हो सके, उसको समामेल करके एक स्ट्रक्चर तैयार करने के लिए कार्यवाही शुरू की गई है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, संसाधनों के अधिकतम उपयोग करने के लिए कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने तीन विभाग बनाए हैं, ठीक है, ताकि अधिकतम उपयोग हो सके, इसके लिए तीन विभाग बनाए हैं। पहला, कृषि सहकारिता और किसान कल्याण विभाग, दूसरा पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन विभाग, तीसरा कृषि अनुसंधान और शिक्षा विभाग के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। इन तीनों विभाग को बनाया है और तीनों विभाग को के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया कि ये लोग भी हेल्प करें और ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सके, इसको वाटरशेड को डेवलपमेंट करने के लिए जल्दी से जल्दी काम किया जा सके करके, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, मनरेगा को ऐड कर दिया गया है। मनरेगा के श्रम घटक का उपयोग करके प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन कार्यकलाप करने और स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के साथ सम्मेलन में कुछ प्रारंभिक स्तर के कार्यकलाप करने की कार्यवाही शुरू की गई है। मनरेगा को भी ऐड कर दिया गया है इसमें, उनमें श्रमिकों को रोजगार मिल सके करके, और स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण जो मैं आप लोग को पढ़ाया था उसको भी, उसके तहत भी उसको भी ऐड करके इसके कंपोनेंट के रूप में सबको मिला के इस योजना को कार्यान्वयन करने का काम किया जा रहा है। ठीक है, ताकि ये जल्दी से जल्दी कंप्लीट हो, ज़्यादा इफिशिएंटली कंप्लीट हो, बजट कम लगे, ठीक है, और ज़्यादा जल्दी जल्दी ये चीज़ को ज़्यादा ज़्यादा लोगों को इसका लाभ मिल सके। ठीक है, तो ये वीडियो में वाटरशेड कंप्लीट होता है पूरा। मैं आप लोग को जो जो क्वेश्चन बताया हूँ अच्छे से ध्यान रखना, उसको नोट करते हुए चलना। आपका पिछले ईयर 2012-17 का दोनों क्वेश्चन जाके बनाना, दोनों साल का पूरा क्वेश्चन बनेगा वाटरशेड का, एक क्वेश्चन नहीं छूटेगा। जितना बनाया बताया हूँ वो सब आया हुआ है, यहाँ से देखना ये क्वेश्चन एक तो बन जाएगा आपका, ठीक है, यहाँ पर से। और जो भी बताया हूँ पाँच क्वेश्चन लगभग आया सत्रह में, उतना ही क्वेश्चन आया दो हज़ार बारह में, सब क्वेश्चन जो है वो बन जाएगा आप लोग का। मैं आपका ये वीडियो भले चौंतीस मिनट पैंतीस मिनट का हो रहा है, लेकिन आपको एक वीडियो में मैं डेढ़ घंटे दो घंटे का कंटेंट दे दे रहा हूँ। जब जब आप ऑफलाइन क्लास जाएंगे, जब ऑफलाइन क्लास अटेंड करेंगे तो यही चीज़, इतने ही चीज़, इतने ही ऐसे ही बताएंगे, लेकिन आपको डेढ़ से दो घंटा आपका लगेगा, दो क्लास तीन क्लास लगेगा। लाइव लेक्चर भी आप अटेंड करेंगे तो आपको दो घंटा लगेगा। उन चीज़ों को मैं आपको कम समय में प्रोवाइड कर रहा हूँ, चौंतीस मिनट में, पैंतीस मिनट में आपका। और जब आप इसको अच्छे से नोट डाउन करेंगे ना तो आप देखेंगे डेढ़ घंटा आपको टाइम लगेगा प्रॉपर समझ के अगर नोट डाउन करेंगे तो। तो क्लास कोई भी छोटा नहीं है, उसको ये करने के लिए मैं उतना ही आप लोग के लिए मेहनत कर रहा हूँ। मुझे क्या था, मैं तो दो क्लास में ख़त्म करता इसको, तीन क्लास में ख़त्म करता, लेकिन चूंकि आप लोग का टाइम बचे करके मैं इसको कम समय में आपको अच्छा कंटेंट अवेलेबल करा रहा हूँ, तो आप लोग भी उसकी रिस्पेक्ट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, ठीक है, और अच्छे तरीके से पढ़ते रहिए। तो इसी तरीके से हम लोग किसी और जो, जो भी टॉपिक बचा है उसके साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।